कि नमस्कार साथियों डॉक्टर रुमंख खना हुम्योपेथि क्लीनिक के इस प्रोग्राम में स्वागत है मेडिकल टर्म में मरीजों द्वारा सबसे इस चीश से हो गई उस चीश से हो गई, उस चीश से होगई, तमाम लेकिन ऑलर्जी वर्ड उसमें होता है तो आज हम लोग डिसकस करेंगे अलर्जी इसके विशे मे और आपको बताएंगे कि कैसे आप इससे निप्टे कैसे आप इसका निदान करें सबसे पहले साथियों जान लेते हैं एलर्जी होती क्या है एलर्जी साथियों आपका जो बॉड़ी होता है उसका एक डिफेंसिव सिस्टम होता है कभी क्या वक्त आता है कि आपका बोडी हाइपर सेंसिटिव हो जाता है तो जब आपका external कोई infection आता है या वो infection नहीं भी होता है कोई भी allergen होता है जो वास्तव में जिसको आपको allergy नहीं cause करनी चाहिए लेकिन आपका immune system उसके लिए हाइपर सेंसिटिव response रखता है उस हाइपर सेंसिटिव response में जो इस्थितिवपन होती है उसी को allergy कहते है suppose कीजिए किसी को milk products allergy है तो जब आप से milk products का intake करा तो जो body का immune system है उसने जो antibodies बना रखे हैं उन्होंने उस पर attack कर दिया और इसको मरीज ने आके का milk allergy है तो यह जो body immune का hypersensitive response होता है इसी से उस्थित्पन condition को allergy कहते है इसमें सात्यों एक बहुत important बात होती है कि यहाँ जो है कभी बहुत जल्दी develop हो जाता है body में कभी यह सालों में होता है कभी यह सालों में भी पूरा नहीं हो पाता है एक partial होता है उस इस्थिति में आपके शरीर में allergy moderate होती है और अगर ज़्यादा response develop हो जाता है पूरी तरह तो इसको ज़्यादा हो जाती है यह जो process होता है बीच का कि allergy develop होने के लिए जो antibodies generate हो रहे है उनको जो immune system जो release करता है उनको पूरा develop होने के बीच के बीच जो process होता है उसको sanitization कहते हैं यहाँ एक फो time taking process होता है बात कर लेते हैं साथियों इसके symptoms की allergy में साथियों जिस तरह के allergy वैसा symptom अगर आपके जो है वो nasal allergy है तो छीकों का symptom हाग है अगर आपके articularia है तो skin में आपके बल जाग है अगर आपके मच्छर के काटने से आपके allergy हो जाती है तो उस तरह की लाली होगे मच्छर ने काटा और भारी घाओ बन गया भारी वो scales आ गया भारी चकत्ता बन गया इस तरह का different different manifestations होते हैं बात कर लेते हैं साथियों इसका एक symptom में एक इस्टिती और होती है इसको कहते है एनफालेक्सिस यहां आपको जानकारी होनी चाहिए यहां एक बहुत life-threatening serious condition, medical condition होती है जो कि allergies में होती है जैसे क्या होता है हम लोग आम तोर पर allergies को बहुत हलके में लेते हैं कि allergy है तो है लेकिन allergy के में अगर यहां condition आपके chronic condition develop हो गई तो यहां life-threatening होती है जिसमें आपके unconsciousness भी आ जाती है आप भेहोश हो जाते हैं आपका BP भी low हो जाता है आपको pain बहुत बढ़ जाता है और आपको तकलीफे होती है और एक medical emergency के आप entitled होते हैं और इस word को अगर आपके किसी भी चीज़ की allergy है तो आप इस word को अबश्च ध्यान में रखें बात कर लेते हैं साथियों उसके कारणों की इसका कारण साथियों जैसा हमने बताया कि जब आपके कोई allergen आता है आपका body का immune system होता है वो उसको बहरी particle एक intruder के रूप में एक दुस्मन के रूप में recognize करता है और आपका immune system IgE जो immunoglobin होते हैं वहाँ antibodies release करते हैं और यह antibody उस vicious infection को पहचानते हैं कभी यहाँ जल्दी पहचान लेते हैं कभी इनको पहचानने में वक्त लगता है कभी महीनों का कभी सालों का लेकिन यह पहचानते हैं जित्ता जादा पहचानते हैं उतना जादा आपको इसका बुरा response आता है तो जब यह आप पहचान लेते हैं तो जब भी वो allergen आपके body, आप उसके contact में आते हैं तो आपके यहाँ जो antibodies होते हैं यहाँ उसके हमला कर देते हैं और यहाँ ही आपके manifestation के रूप में विभिन, विभिन जिस तरह का allergen उस तरह का manifestation उस रूप में आपके सामने आते हैं इसकी साथियों इसी लिए डाइगनोसिस के लिए डॉक्टर IgE का टेस्ट कराता है कभी आपको allergies रही होंगी तो डॉक्टर ने IgE टेस्ट चरूर कराया होगा या immunoglobin होते हैं जो की blood में release होते हैं और यही प्रतिरोज़क्षमता जो सरीर की है यही आपका antibody बनाके आपको सही करने वाली चीज़ को कष्ट के रूप में आपके सरीर में दे देते हैं पॉलेन एलर्जी की साती होमियोपर्थी में बहुत कारगर दवा हैं जो आपको बिल्कुल ठीक कर देंगी बस बात यही है कि आप इस बात का वस्दिहान रखें कोई भी दवा जैसे हमने कहा कि इसमें लाइफ ठ्रेटिंग कंडिशन भी एनाफाइल एकसिस की अलर्जी के साथ इन्वाल रहती है इसलिए कोई भी दवा भी न कुसल्ची किसक से पूछे ना लीजिएगा पता नहीं कि दवा का क्या मिनिफेस्टेशन हो और आपको क्या वहाँ नुकसान पहुँचाए पताते हैं साथियों आपको एलर्जी को ठीक करने की कुछ कारगर होमियोपेथिक दवाएं पहली साथियों पॉलन एलर्जी में आती है वहाँ है कि आपके कोई पॉलन आया हवा में और आपके इम्यून सिस्टम ने एंटी बाडी ने उस पे हमला करा और आपके नाख से पानी आने लगा आँख से पानी आने लगा जो जलन कर रहा हो और आपको चीके आने लगी तो अगर यहाँ सिती है साथियों तो इसको ठीक करने की हमियोपेथि में तीन बहुत कारगर दवा है पहली दवा है एलियम सीपा, दूसरी दवा है उफ्रेसिया और तीसी दवा है आसनी के अलबम एलियम सीपा साथियों उससी स्थिती में बहुत कारगर है पॉलेन के एलर्जी के इंफेक्शन में कि जब आपको नाख से और आख से पानी आ रहा है और जो आपके नाख से पानी आ रहा है उसमें जलन है अगर या इस्टिती है तो आपकी टगाउदा चॉइस एलियम सीपा है दूसरी इस्टिती साथियों पॉलेन एलर्जी में आती है कि आपके आँख से पानी आ रहा है नाख से पानी आ रहा है लेकिन जो आँख से पानी आ रहा है उसमें जलन है तो अगर आई से जो लेक्राइमर डिश्चार्ज हो रहा है उसमें आपको बंडिंग सेंसेशन हो रहा है तो उसको ठीक करने की हुमेपेटी में बहुत कारगर दबाय यूफ्रेसिया ओफिसनेलिस यूफ्रेसिया ओफिसनेलिस दो सो पावर में आप दो दो बून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे कि आपका पॉलन ऑलर्जी भी खतम हो गई और आपके आंक से जो पानी आरा जो जलन कर रहा है वहाँ भी खत्म हो गया तीसी दवा साथियों pollen allergy की बहुत कारगर है वहाँ है आसनिक अलबम, आसनिक अलबम उसी सिती में बहुत कारगर है कि जब आपके छीके आ रही हो, नाक से आक से पानी आ रहा हो और आपका गला बहुत सूख रहा हो, उसी सिती में डगल दो चोईस आसनिक अलबम है, आप 30 पा प가 टानी और पॉललिंग की अलरजी हो और उसके आपके नाक में बहुत एचिंग होने लगती हो आपके नजला तो हो ही, आपके रणिंग नोस हो, आपके आक से पानी भी आता हो यारि करें पिंज आपके इलर्जी हुई और उसके बाद आपको बहुत तो नाग बंद हो गई और जो बल गम है वो आपके फोट में जाने लगा अगर यहां एस्टिति आपके बल बंद हो गई और बल गम है। काली बाई क्रोमेटम। ताली बाई थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल दे लें आप देखेंगे कि जो आपके बल्गम जमा हो रहा है वो वापस जो अंदर थोर्ट में चला जा रहा है वहाँ भी खतम हो गया और आपकी पॉलें इलर्जी भी खतम होने लगी फिर एक इस सिती आती सा आती हो कि आपके एलर्जी हुई पॉलें से हुई डस्ट माइट से हुई इस तरह के जो धूल गर्दा से हुई और उसके बाद आपको जो है वो चीके नजला हुआ साथ में फीवर आ गया और सर में दर दोने लगा और आपके प्यास बिलकुल नहीं लगी अगर यह सारे सि यह वीकनेस और आपकी यहाँ ईलर्जी जो कि डस्ट माइटस या पॉलेंस से हुई है वहाँ भी खत्म हो जाएगी नंबर एक दवा साथियों जो की नैसल एलर्जी स्की है या पॉलन एलर्जी की है डस्ट माइटस की है वहाँ थायरोडिं आप थारोडिन 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले लें आपकी जिस भी तरह की नेसल एलर्जी है उसमें आपको जरूर रहात मिलेगी और आप बहुत सुलब अपनी सिती पाएंगे चाहे वाची के आना हो, चाहे वो नजला होना हो, चाहे वो सरदर्द होना हो, चाहे वो नाग में खुजली हो, चाहे इरिटेशन हो, चाहे आपको जो भी नेसल एलर्जी से समद्दी समस्या हो आप थारोडिन 30 लेकर उस समस्या को खत्म करके लाब पास सकते हैं यह दबाएती आपके एलर्जी के विशह में अगर आपके मन में कोई क्वेरी हो तो आप नोटिफिकेशन पैनल में अपनी क्वेरी को लिख सकते हैं या फिर हमारे वाट्साइप नंबर 94-95-786-3003 पर अपनी क्वेरी को वाट्साइप कर सकते हैं हम कोशिश करेंगे आपको स दोचनक जवाब दे पाएं उमीद करेंगे इन दमाओं से आपको एलर्जी में फायदा हो आपको यह वीडियो साथियों पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा अपने चैनल को अन्य लोगों को सब्स्राइब करने के लिए प्रेडित करिएगा और बेल नोटिफि हाँ कर दो कर दो कर दो